अब ब्लाइट को दबाना ना बूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाये करें जब भी हम कोई नहीं वीडियो बनाये करें तो दोस्तो आज की जो एप है बहुत अमेजिंग है उसको आपको एंड तक देखना होगा इस वीडियो को एंड तक देखना होगा और जानना होगा डीटेल में इस एप के बारे में वीडियो को एंड तक देखने तो आप काफी कुछ सीख पाएंगे और वीडियो को जड़ा कॉमेंट करके भी बताइएगा वीडियो कैसी लगी चली दोस्तों वीडियो करते है स्टार्ट दोस्तों सबसे पहले तो यह एप आपको प्ले स्टोर पर इसली मिल जाएगी बहुत अच्छी आप है स्टोरी लैप के नाम से आपको सर्च करना है तो जैसे आप सर्च करेंगे तो सर्मेशे प्ले संप आप करना है असे स्टोर इसे लेडेट आप अब आपसे करेंगे मैं आपको बताएता हूं दूस्तों मैं आपको सिर्फ तरीए इससे बताओंगा अगर आपको फुल ओर्व्रव्यू चाहिए यह तो आप मुझे बता दिएका मैं इसके बादोगर म आप जैसे कि एसका पहली बात तो इंटरफेस ही बहुत ही जादा प्यारा है बहुत ही जादा सही लगता है और जैसे ही आप इसे करेंगे यहाँ पर आप जैसे कि इंस्टागराम पर स्टोरी वगएरा लोग कवर करते हैं आपने देगा वो बहुत सारे Actors use करते हैं तो इस तरीके से इन जो Templates हैं इनको use करते हैं यहाँ पर कुछ paid भी होती है कुछ unpaid भी होती है अप जैसे कि देख सकते हैं सबसे पहली इस तरीके से लगी हुई है आप यहाँ पे कोई भी अपना photo वगेरा upload गर सकते हैं अगर आप food blogger है तो इस तरीके से food की photo डाल सकते हैं मैं ये सिर्फ example के लिए बता रहा हूँ अधरवाइद आप कुछ भी करना चाहें वो कर सकते हैं काफी cool है इस तरीके से इने drag कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं अगर आपको select करने हैं तो दूसरी भी आप इस तरीके से ले सकते हैं और इनको अगर आपको थोड़ा सा भी करना है तो drag कर सकते हैं और जैसे कि slide नी side में लगी हुई है तो ये automatically लगी हुई है तो आप इस तरीके से छोटी बड़ी करना चाहें तो ये भी कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी templates आपको मिल जाते हैं यहाँ और आपको बहुत सारी चीजे मिलने ज़से टील इस तरीके से आपको यह बहुत सारी slideshows वगरा यह सब देखने को मिल जाते हैं इनको यूज करेंगे तो आपको धीरे-धीरे इनका पता चलेगा कैसे इने यूज करते हैं ओके दोस्तों यूज कीजिए काफी cool लगते हैं यह वो के दोस्तों नीचे बहुत सारे दे रहे हैं इस तरीके से आपने यूज कर सकते हैं ओके दोस्तों बहुत सारे हैं यहां बहुत वास्ट अप्लिकेशन है यह बाकी यहां पर आपको देख सकते हैं आप पे करना चाहते हैं तो पे कर सकते हैं क्योंकि अप्लिकेशन में बहुत सारे लोग पे करते हैं के लिए आपको यहां पर 820 रुपे में मिल जाएगी और तीन मंत के लिए अगर आपको चाहिए जैसा आपको चाहिए वैसा आपको ले सकते हैं काफे अच्छी अप्लिकेशन बहुत सारी लोग पे करते हैं अधरवाइज आप फ्री में यूज करके स्क्रेंशॉट लेके भी काम चला सकते हैं जैसा कि जहल रिचातर लोग कर सकते हैं कर लिजिए गाओ और जैसी आपको अपलोड करनी आप पोने अप्लोड भी कर सकते हैं आपको अपडेट करनी है बस बनाते रहना है जितनी भी आप बनाएंगे यहां पर बहुत सारी ऑप्शन बैक्ग्राउंड है मीडिया है टैक्स्ट है स्टिकर है कटाउट है यह सारे आपको एडिटिंग के ऑप्शन मिल जाते हैं अबनाधे और इसके लाब बहुत सारी टैंप्लेट इस जो है आपको देख सकते हैं उपर तीन आपशन इस स्टोरी पोस्ट और हाइलाइट दोस्तो जैसे की स्टोरी का ओप्शन आता है आपको Instagram पे story के लिए यहाँ पे इस तरीके से templates पिलेंगे, post के लिए इस तरीके से template पिलेंगे, क्योंकि अलग-अलग उनका ratio होता है ओके दोस्तों, और setting मिल जाती है, setting में जाके आप कुछ भी करना चाते हैं, जैसे कि अगर यहाँ पे खरेता चाता है, join करना चाता है, join कर सकते हैं ओके दोस्तों, cool है यह application, नीचे यहाँ पे और collection आपको मिल जाते हैं, आपकी story यहाँ पे दिख जाएंगे, आप जो यहाँ पे create करेंगे, और यहाँ पे जाके आप story अपनी बना सकते हैं, तो काफी जादा overview मैंने दे दिया है, वैसे इस से जादा overview और भी बन सकता है, अगर आप चाहते हैं, मैं full detail में बता हूँ, तो आप वह भी बता दीजिएगा, हाला कि मैंने काफी कुछ कबर कर दिया है, इनके सबर वीडियो में कुछ छोड़ गया हूँ, आप को जो जानना हो तो आप comment करके बताईएगा, इसको एक बार यूज करके जरूर देखेएगा, आपको अगर ऐसा लगता है कि आप इसमें पैसे नहीं डालना चाहते हैं, तो मैंने आपको एक इसका solution बता दिया, आप screenshot लेके भी काम चाला सकते हैं, और हाला कि templates वगेरा ये बहुत अच्छी provide कराते ह तो इनके से अगर आप purchase करना चाहिए, अगर आप है capable आप कर सकते हैं, तो आप कर भी सकते हैं, क्योंकि application काफी अच्छी है काफी जैनोने, और बहुत सारे इसके positive reviews हैं, ओके दोस्तों, trusted है ये application, तो उमीद है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी पस झाल